हे गाइस, welcome back आप सबका आज की इस नई वीडियो में। और आज हम जो है nothing phone 2 को Rollback करने वाला है, यानी downgrade करने वाला है Android 14 से Android 13 में। आप में से किसी ने Android 14 को बीटा को इंस्टॉल किया है आपकी nothing phone 2 में और बग से आप परेशान हैं, तो मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है Android 14 से जो है 13 में कैसे जो है इसको बैक कर सकते हैं, यानी downgrade कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो कि मेरे फ़ोन में जो Android 14 यहाँ पे इंस्टॉल है और जो वर्जन है यहाँ पे आप देख सकते हो nothingos का वो है 2.5.0, ये आपको देखने को मिल जाएगा। तो मुझे काफ़ी सारे कमेंट आए थे तो मैं उस पर भी ये वीडियो बना रहा हूँ और अभी तक यहाँ पे कोई वीडियो नहीं है इसको कैसे Rollback किया जाए, क्योंकि इसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो उसको हम यहाँ पे जो है फिक्स करके आपको बताएंगे कि आपको ये कैसे करना है। फर्स्ट दोस्तों, सबसे पहले हमारे फ़ोन का जो है बैकअप ले लेना है। अगर जो भी आपका यहाँ पे डेटा है उसको आप बैकअप नहीं लोगे तो आपके फ़ोन का डेटा यहाँ पे पूरी तरह से इरेज हो जाएगा। तो सबसे पहले वही करना है कि जो डेटा है आपका, चाहे फिर आपके कॉन्टैक्ट, एसएमएस, जो भी ऐप्स वगैरह है उसको आप बैकअप ले ले। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दिया है, वही ये लिंक है जहाँ से हमने ओपन बीटा को जो है इंस्टॉल किया था, डाउनलोड किया था। तो सबसे नीचे जाना है और यहाँ हमें देखने को मिलता है Rollback का ऑप्शन। तो इसमें यहाँ पे 2.0.3 वाला जो है पैकेज देखने को मिल जाएगा, जो लास्ट टाइम हम यूज़ कर रहे थे बीटा से पहले। तो उसको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे उसको जो है डाउनलोड कर लिया है अपने फ़ोन में। उसके बाद सिंपल सा हमें जाना है फाइल मैनेजर में, और फाइल मैनेजर में आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरे पास ये मौजूद है OTA, तो ये आप देख सकते हो। तो अगर आप इसको डायरेक्ट जो है इंस्टॉल करते हैं तो एरर आपको देखने को मिलेगा। तो जहाँ सिस्टम में चलते हैं और जो बीटा वर्जन है यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसको जाते हैं हम यहाँ पे, और यहाँ पे हमें जो है इंपोर्ट करना है। इसको इंपोर्ट करते हैं तो अगर हम जो है डाउनलोड से करते हैं इसको इस तरह से, तो यहाँ जो है एरर देखने को मिलता है। तो अगर आपने यहाँ पे जो है एरर देखने को मिला है तो आपको क्या करना है कि आपको जो है फाइल मैनेजर में जाना है और इसमें जो है मैं डॉक्यूमेंट फोल्डर को जो है क्रिएट कर लेना है, या फिर अगर आपके फ़ोन में पहले से ही है तो उस फाइल को यहाँ पे आपको मूव कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे इसको जो है मूव कर लिया, आप देख सकते हो कि जो 2.0.3 वाला है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद सीधा हमें जाना है सेटिंग में, और उसके बाद सिस्टम में, और जो अपडेट बीटा है इसमें जाके हमें जो है इंपोर्ट कर लेना है इस फाइल को। तो डाउनलोड से अगर नहीं होता है तो डॉक्यूमेंट फोल्डर बना के जाना है। तो ये है डॉक्यूमेंट फोल्डर, और इसको जो है इंपोर्ट करके यहाँ पे इसको अपडेट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपडेट कर लेता हूँ। लेकिन और हाँ दोस्तों, इस प्रोसेस को आपको टाइम देना होगा क्योंकि इसमें जो है 15 से 20 मिनट लग सकते हैं। तो डोंट वरी, यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, बस इसको यहाँ पे कंप्लीट होने देना है।
प्रोसेस यहाँ कंप्लीट हो चुकी है और हमारा फ़ोन जो है अब Rollback या downgrade हो चुका है। सिंपली इसको कंटिन्यू करके रीस्टार्ट कर लेना है, सारा डेटा यहाँ से इरेज हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पे हम जो है Android 13 पे आ जाएंगे स्टेबल वर्जन। तो फाइनली हमारा फ़ोन यहाँ बूट हो चुका है और अब ये जो है सेटअप हो रहा है। तो इस तरह से हम जो है nothing phone 2 को जो है इस downgrade कर सकते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हमें जो है हमारे फ़ोन का डेटा का जो है बैकअप ले लेना है। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे इसको जो है इस तरह से कर सकते हैं जैसे मैंने आपको सारी स्टेप बताई है। उसके बाद आप जो है इसमें Android 13 को यूज़ कर पाएंगे। तो ये छोटी सी सिंपल सी वीडियो है, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको देखने को मिल जाएगा, वहाँ जाके आप जो है इसको डाउनलोड करके इस तरह से downgrade कर सकते हैं। तो मेरा फ़ोन यहाँ पे जो है बूट हो चुका है, आप देख सकते हो, और मैं जो हूँ अब पूरी तरह से यहाँ पे क्लीन हो चुका है क्योंकि मेरे फ़ोन का डेटा जो है यहाँ इरेज हो चुका है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ अबाउट में लेके, लेके चलता हूँ आपको, वहाँ जो है आप इसको देख पाएंगे Android 13। तो जल्दी जल्दी से मैं इसको सेटअप कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ आप देख पाएंगे कि मेरा फ़ोन जो है पूरी तरह से यहाँ पे सेटअप हो चुका है। Nothing 2.0 आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से यहाँ जो है ये बूट हो जाएगा। लेकिन आपको दोस्तों यहाँ पे डेटा बैकअप ले लेना आपके लिए, और पूरी तरह से मैंने आपको बताया कि आपको इसको जो है कैसे इंस्टॉलेशन करना है। तो काफ़ी लोगों का यहाँ पे रिक्वेस्ट था तो मैंने यहाँ पे वीडियो बना लिया है दोस्तों आपके लिए। तो इस तरह से अगर आप बीटा में जो है आपको कोई दिक्कत जा रही है आपके nothing phone 2 में या nothing phone 1 में, तो आप जो है इस तरह से उसको जो है पूरी तरह से जो है downgrade कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे Android 13 हमारा जो है आ चुका है। तो ये थी आज की छोटी सी वीडियो nothing phone 2 को लेके। वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, और वीडियो आपको अगर यूज़फुल लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, आपके दोस्तों में शेयर कर देना। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलता है एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय महाराष्ट्र।